Hello friends, gavran Tadka recipe में मैं वर्षा ओले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं veg thali. तो यहाँ पे मैंने बनाया है गुड़ वाला सूजी का हलवा, फिर यहाँ बनाए मैंने जीरा राइस, और मैंने बनाई है यहाँ पे आलू की सब्जी, चटपटे आलू की थोड़ी अलग तरीके से सब्जी बनाई है मैंने। और यहाँ बनाई है मैंने चने की दाल, फिर यहाँ पे बनाया है मैंने गोभी फ्राई, वो भी थोड़ा अलग तरह से बनाया है मैंने। और यहाँ मैंने पापड़ भून के लिया है और उसी के साथ मैंने बनाए हैं पराठे, और उसी के साथ मैंने बनाए हैं पराठे। तो आप देख सकते हैं कितनी मस्त यहाँ पे थाली बनकर तैयार हो चुकी है। लंच डिनर में या कभी मेहमान आए तो आप इस तरह से थाली बना सकते हो। तो चलिए थाली बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ हम चना दाल बनाएंगे। चना दाल बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पहले से ही चना दाल दो तीन घंटे के लिए भिगा कर रख दी थी। तो चलिए फिर अगली प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं कुकर में ये दाल बनाने वाली हूँ। सबसे पहले हम डालेंगे कुकर में ऑयल। तो यहाँ पे हमने कुकर में ऑयल डाल दिया है। यह ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। सबसे पहले ऑयल में डालेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, उसी के साथ डालेंगे हम थोड़े से Kadi patte दस बारह। फिर यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के तीन प्याज लिए हैं, जिसको बहुत ही छोटा छोटा कट कर लिया है। हल्का प्याज हमें फ्राई करके लेना है। तो ये चने की दाल में हमारे घर में बनती ना, उस तरह से बनाकर दिखा रही हूँ। पहले से ही मैंने चने की दाल उबाली नहीं है, तो आप इस तरह से चने की दाल बनाइए, बहुत मस्त लगती है। तो यहाँ पे मैंने दो तीन हरी मिर्च डाली है कट लगा के। तो यह हमारा प्याज हल्का फ्राई हो चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। पेस्ट को भी हल्का फ्राई करके लेंगे। हल्का हमारे पेस्ट का कलर चेंज होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पेस्ट प्याज अच्छे से भून चुका है। तो अब इसमें डालेंगे टमाटर, मीडियम साइज़ के दो टमाटर जिसको मैंने छोटा छोटा कट करके लिया है। एक दो मिनट हम टमाटर को फ्राई कर लेंगे। अभी इसमें डालेंगे हम पाउडर मसाले, तो जिसमें मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, उसी के साथ डालेंगे हम आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मीट मसाला। तो ये आपको डालना हो तो डालें, नहीं तो कोई बात नहीं, बिना इसके भी सब्जी अच्छी बनती है। फिर इसमें हमने डाला है लाल मिर्च पाउडर, ये तीखे वाले लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। फिर मैंने इसमें डाली है हल्दी पाउडर। फिर इसमें डालेंगे हम स्वादानुसार नमक। अब इसमें हम डाल देते हैं चने की दाल जिसको हमने भिगा कर ली थी। दाल आपको कितने लोगों के लिए बनानी है उसके हिसाब से आप यह दाल भिगा कर रख सकते हो। तो सब चीज़ों के साथ एक बार दाल हम मिक्स करेंगे, फिर इसमें हम पानी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी चना दाल भिगी हुई ली, तो उसके लिए तीन कटोरी में यहाँ पानी डालूँगी। तो आपको गाढ़ी पतली किस तरह से चना दाल पसंद है उसके हिसाब से भी यहाँ पानी ऐड कर सकते हो, लेकिन यहाँ मुझे ना मीडियम दाल चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं। तो यह मैंने तीन कटोरी पानी डाला है। अभी इसके ऊपर हम ढक्कन लगा लेते हैं और तीन चार सीटियाँ इसकी निकाल लेंगे। तो ना यहाँ पे मैंने कुकर का ढक्कन लगा लिया है और ढक्कन लगा के कुकर को हमें साइड वाले गैस के ऊपर रख देना है। तो जब तक हमारी दाल तैयार हो जाती है तब तक हम यहाँ जीरा राइस बना लेते हैं। गैस के ऊपर मैंने दूसरा पातीला चढ़ा दिया है। पातीले में मैंने ऑयल डाला है। यहाँ पे ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, तो इसमें हम सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच जीरा। तो यहाँ पे ना मैंने डेढ़ कटोरी चावल लिए है, बासमती पतंजलि की डेढ़ कटोरी चावल लिए। आपके पास जो भी चावल हो आप बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने सीधा चावल धो के लिए है, चावल को भिगा कर नहीं रखा था। अब ऑयल के साथ ना हम आधा मिनट चावल को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चावल को अच्छे से आधा एक मिनट फ्राई कर लिया है जीरे के साथ। तो अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो यह मैंने डेढ़ कटोरी चावल ली है, उसके लिए मैं तीन कटोरी पानी डाल दूंगी। तो यहाँ मैंने पानी डाल दिया है चावल में। तो अब हम ना मीडियम गैस के ऊपर पाँच छः मिनट चावल उबलने के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पे मैंने अच्छे से छः मिनट चावल को उबाल लिया है, आप देख सकते हो। और फिर से मैंने ढक के चावल पाँच छः मिनट के लिए रख दिए थे। बस दस बारह मिनट लगते हैं इस चावल को बनने में। तो ऊपर से मैंने धनिया पत्ती डाल दी है चावल के, और चावल के साथ हम धनिया पत्ती मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा मज़ेदार जीरा राइस तैयार हो चुका है। अब हम दूसरी रेसिपी बना लेते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने पैन चढ़ा दिया है गैस के ऊपर। तो अब मैं गोभी फ्राई बनाने वाली हूँ। तो पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, दो चम्मच ऑयल यहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है। तो अभी इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच राई, फिर डालेंगे आधा चम्मच जीरा। अभी इसमें डालेंगे हम दो तीन हरी मिर्च, जिसको मैंने लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया है। तो यहाँ पे जो हरी मिर्च मैंने इस्तेमाल की है वो थोड़ी मतलब मीडियम तीखी वाली है, ज़्यादा तीखी वाली नहीं है। तो आपको जिस तरह की हरी मिर्च पसंद है यहाँ इस्तेमाल कर सकते हो। तो हरे मिर्च के साथ मैंने यहाँ पे पाँच छः Kadi patte भी डाले हैं। तो यहाँ गोभी में ना Kadi patte का टेस्ट बहुत मस्त आता है। मैं जिस तरह की गोभी बना रही हूँ उस तरह के गोभी में। तो यहाँ पे मैंने बंद गोभी लंबे लंबे स्लाइस में कट कर ली है। आपको जैसी पसंद हो आप कट कर सकते हो। फिर उसमें मैंने थोड़ी सी चना दाल डाली है, चार पाँच चम्मच बोल सकते हैं आप, जिसको मैंने पाँच छः घंटे से पहले से ही भिगा कर रखा था। फिर उसमें मैंने हल्दी और नमक डाला है। अब बस इतनी ही चीज़ें हमें इस गोभी में डालनी है और इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से चार पाँच मिनट फ्राई कर लेना है। गोभी को हमें ढक के नहीं पकाना, बस ऐसे ही सिंपल फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे ज़रूरी ये है कि चना दाल आप पहले से अच्छे से भिगा के रखिए, तभी ये इसमें अच्छी लगेगी, क्योंकि इसको हमें ढक के पकाना नहीं है। इसलिए जो चना दाल अच्छे से भीगी होती है वो गोभी के साथ अच्छी लगेगी, नहीं तो बाकी आप थोड़ी देर में ही चना दाल भिगा के डालेंगे तो यहाँ गोभी में वो चना दाल कच्ची रहेगी। तो यहाँ ऐसी वाली गोभी हमारे महाराष्ट्र में बहुत बनाई जाती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये गोभी की रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कर सकते हो। तो पाँच छः मिनट मैंने गोभी फ्राई कर ली है, ऊपर से मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती डाली है और यहाँ पे मज़ेदार हमारा गोभी फ्राई तैयार हो चुका है। तो दूसरे गैस के ऊपर जो हमने चने की दाल रखी थी, तो आप दाल को चेक कर लेते तो आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ हमारी चने की दाल बन चुकी है। तो हमें क्या करना है, आप चने की दाल पकी है कि नहीं हम पहले चेक कर लेते तो अच्छे से यह चने की दाल हमारी पक चुकी है। तो जो हमारा ना आलू मैशर रहता है ना मैश करने का, तो वो लेंगे और उससे हम दाल को थोड़ा मैश करेंगे, क्योंकि ये दाल हमारे अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी। आपको किस तरह से गाढ़ी पसंद है उस तरह से आप यहाँ मैश कर सकते हो। मैंने हल्की यह दाल मैश कर ली है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये दाल में हमारा अच्छे से गाढ़ापन आ चुका है। बहुत ज़्यादा पतली नहीं है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं है। तो ना अब इसके इस दाल में ना हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और गरम मसाले के साथ थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देते हैं। तो यहाँ पे हम गरम मसाला और धनिया पत्ती दाल के साथ मिक्स कर लेते हैं और एक दो मिनट गैस के ऊपर दाल रहे रख के फिर दाल को हम उतार कर रख देंगे। यहाँ पे हमारी आप देख सकते हो बहुत ही टेस्टी मज़ेदार चने की दाल बनके तैयार हो चुकी है और कितनी आसान तरीके से बनाई है आप देख सकते हो कितनी मस्त और कलरफुल यहाँ हमारी दाल तैयार हो चुकी है। तो अब अगली रेसिपी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हम बनाने वाले हैं आलू की सब्जी। तो आलू की सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो सबसे पहले हम ऑयल में डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा फूलने के बाद इसमें हम डालेंगे प्याज। यहाँ पे मीडियम साइज़ का बस मैंने एक ही प्याज लिया है, जिसको बहुत ही छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। प्याज को हल्का एक दो मिनट हमें फ्राई करके लेना है।
तो ना प्याज के साथ ही मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन की एक चम्मच पेस्ट डाली है। तो यहाँ पे अदरक लहसुन की पेस्ट अच्छे से हम प्याज के साथ आधा एक मिनट फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज और अदरक लहसुन की पेस्ट हमारी फ्राई हो चुकी है। तो इसमें डालेंगे हम टमाटर। यहाँ पे मैंने एक टमाटर लिया है बड़ा वाला, जिसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो हल्का हमें आधा एक मिनट टमाटर को फ्राई कर लेना है। तो टमाटर फ्राई हो चुका है तो इसमें मैंने आलू ऐड किया है। आलू यहाँ पे मैंने उबाल कर लिए नहीं है, सिंपल जो आलू होते हैं हमारे वही कट करके लिए हैं। अभी इसमें हम डालेंगे पाउडर मसाले, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा मैंने मीट मसाला डाला है। ये मीट मसाला ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं। फिर इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर, एक डेढ़ चमचा मैंने धनिया पाउडर डाली है। अब इन सब पाउडर मसाले को हमें आलू के साथ मिक्स करके लेना है। और आलू के साथ मिक्स करने के बाद इसमें मैंने डाला है नमक। अभी इसमें डालेंगे हम पानी। आपको सब्जी कितनी बनानी है उसके हिसाब से यह पानी ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे पानी डालने के बाद हम आलू की सब्जी अच्छे से उबाल कर लेंगे। तो आलू की सब्जी यहाँ उबल चुकी है। तो अब इसमें मैं और एक चीज़ डालने वाली हूँ, मूंगफली का चूरा। मूंगफली को भून के उसका चूरा तैयार किया है। बस पाँच छः चम्मच मूंगफली ली है पो, पोहा खाने की चम्मच से, फिर उसको भूना है, फिर उसका चूरा तैयार कर लिया है, फिर हमने उसको सब्जी में डाला है। तो ये महाराष्ट्र का थोड़ा सा मैंने ट्रिक्स दिया है इस सब्जी को, तो अच्छी लगती है। मूंगफली का चूरा आलू की सब्जी में बहुत मस्त लगता है। महाराष्ट्र में हर सब्जी में बहुत ज़्यादा मूंगफली का यूज़ कर लिए किया जाता है। तो मैंने भी थोड़ा सा आज डाल दिया है। तो हमारे घर में नॉर्मली मूंगफली डाल के ही सब्जी बनाई जाती है। तो यहाँ पे हमें आलू की सब्जी पाँच छः मिनट अच्छे से उबाल लेनी है। यहाँ पे हमारी सब्जी पाँच छः मिनट मैंने अच्छे से उबाल ली है। अब हम ना गैस को पूरी तरह से कम करेंगे और कम गैस के ऊपर फिर से हम दो चार मिनट सब्जी को रख देंगे। तो दो चार मिनट के बाद आप देख सकते हो किस तरह से ये सब्जी तैयार हो चुकी है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती डाला है। तो ना यहाँ पे मैंने धनिया पत्ती सब्जी के साथ मिक्स कर लिए है और आपकी यह चटपटी आलू की सब्जी तैयार है। आपको ऊपर से और गरम मसाला डालना हो तो डाल सकते हो। तो आप अगली रेसिपी तैयार कर सक तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है आधा कटोरी गुड़, जिसमें मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाला है। ये गुड़ का पानी हमें पहले गर्म करके लेना है। तो यहाँ पे ये गुड़ का पानी हमारा उबल चुका है। आप देख सकते हो किस तरह से उबला है। तो अब ना हम क्या करेंगे, हलवा तैयार करने वाले हैं। तो तो ना अब हम सूजी को भून के लेने वाले हैं हलवे के लिए। तो यहाँ कढ़ाई में मैंने घी और सूजी डाली है, जो छोटी वाली सूजी रहती ना वो वाली। तो यहाँ घी और सूजी मैं कढ़ाई में डालते समय मोबाइल ही बंद हो गया मेरा, तो शूटिंग ही नहीं हो पाई। मतलब मैंने मोबाइल फिर से चालू करने का ध्यान ही नहीं रखा, तो वो शूटिंग नहीं हो पाई। तो सीधा मैं आपको यहाँ जो सूजी में भून रही थी वही दिखा रही हूँ। तो हमें नॉर्मल जैसे सूजी के हलवे के लिए सूजी भूननी है वैसे तो यहाँ पे सूजी भून कर लेनी है। तो यहाँ पे मैंने मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से सूजी का कलर चेंज होने तक यहाँ हमें सूजी भूननी है। तो यहाँ पे मैंने ना थोड़ी सी सूजी के साथ इलायची पाउडर भी डाली है। तो यहाँ ना मैंने एक कटोरी सूजी ली है, उसमें मैंने आधा कटोरी घी डाला है। तो आपको घी का प्रमाण आपके हिसाब से रखना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा ज़्यादा घी डाला है, तो उससे आज अच्छे से नरम सूजी का हलवा तैयार होता है। तो आपको घी आपके हिसाब से आप इस्तेमाल कर लीजिए। यहाँ पे मैंने सूजी भून ली है, आप देख सकते हो यहाँ हमारा सूजी का कलर चेंज हो चुका है। अब ना हम इसमें क्या करेंगे, जो हमने गुड़ वाला पानी पहले से ही बना कर रखा था वो डालेंगे। गुड़ का पानी डालते समय बहुत ध्यान से डालेगा, क्योंकि सूजी गर्म रहती है, हमारा पानी गर्म रहता है तो वो बहुत ज़्यादा सूजी ऊपर उठती है। तो एक साथ हमें यहाँ पे पानी ऐड नहीं करना, थोड़ा थोड़ा डाल के पानी यहाँ पे हमें ऐड कर लेना है। जैसे जैसे हमें हलवे में पानी लगेगा वैसे वैसे डालना है। वैसे एक कटोरी सूजी के लिए ना डेढ़ कटोरी पानी लग ही जाता है। तो यहाँ पे ना मैंने पानी डाला है सूजी में, जितना हमारे हलवे में पानी चाहिए उतना मैंने यहाँ पे ये पानी ऐड कर लिया है। अब पानी मिक्स करके फिर से मैंने सूजी के हलवे के ऊपर ढक्कन लगा के ढक के रख दिया था पूरी तरह से गैस कम करके, बस दो तीन मिनट। बहुत ये छोटी वाली सूजी है तो ये बहुत ही जल्दी बस पाँच छः मिनट में हलवा बनकर तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा मस्त ये मऊ लुसलुसित हलवा तैयार हो चुका है, बहुत ही नरम। आप यहाँ पे ना हम पापड़ भून के लेने वाले हैं। आपको ना हलवे में ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल करना हो तो कर सकते हो। यहाँ पे मैंने बिल्कुल ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल किया नहीं है। तो गुड़ का हलवा बस इलायची डाल के बनाओ बनाऊंगे तब भी अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने पापड़ भून लिया है। तो अब ना हम पराठा भी सेक के लेंगे। तो पराठे का आटा मैंने पहले से लगा कर रखा था, तो यहाँ पे मैंने आटा यहाँ पे मैंने पराठा बेल के लिया है। तो अब मीडियम गैस के ऊपर हम अच्छे से ये पराठा भून के लेंगे। तो आपको पराठा ना बनाना हो तो आप रोटी पूड़ी जो बनाना हो बना सकते हो। तो हम गैस को मीडियम रखेंगे और अच्छे से हमारा पराठा भून के लेंगे। तो यहाँ पे हमारा पराठा तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो बहुत ही मस्त यहाँ हमारा पराठा तैयार हो चुका है। तो अब हम थाली बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। सबसे पहले थाली में डालेंगे हम हमारा गुड़ वाला सूजी का हलवा, जिसको मैंने कटोरी में पहले से निकाल कर रखा था। तो इस तरह से ये हलवे हलवा अच्छे से कटोरी से बाहर निकल जाता है। तो हलवे के बाद इसमें रखेंगे हम हमारा जीरा राइस, फिर रखेंगे आलू की सब्जी, फिर रखेंगे हमारी चना दाल, फिर रखेंगे हमारा गोभी फ्राई, फिर इसमें रखेंगे पापड़ और हमारे पराठे। तो यहाँ पे हमारी थाली खाने के लिए तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस तरह से थाली बनाकर ज़रूर खाइएगा। चले फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।